नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CrescentEducationclasses में। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं सभी लोग स्वस्थ होंगे। आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे बीएड अभ्यर्थियों के बारे में। एक और दोस्तों उनको झटका लग गया है इस भर्ती से, दोस्तों वो हो चुके हैं बाहर। हो सकता है कि आपने भी दोस्तों इस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया हो, लेकिन अब हो सकता है कि आप लोग इस एग्ज़ाम से बाहर हो जाएं। अब टीईटी प्रमाण पत्र भी दोस्तों बेकार होने वाला है, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। छब्बीस सौ शिक्षक भर्ती में भी सुप्रीम कोर्ट के एक और फैसले पर दोस्तों अब नज़र है, क्योंकि अभी दोस्तों हाल में ही सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया था दोस्तों वो बीएड के अगेंस्ट में आया था, बीएसटीसी वालों के फेवर में, यानी कि डीएलएड के फेवर में आया था। प्राइमरी टीचर केवल डीएलएड या फिर उसके समकक्ष बीएसटीसी वाले ही बन सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा दूसरे राज्यों से डीएलएड करने वालों को फ़ायदा मिलेगा अगर दोस्तों छब्बीस सौ शिक्षक भर्ती में सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो बीएड के पक्ष में नहीं आता। इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। और वहीं दूसरी ओर अड़तालीस हज़ार से अधिक अभ्यर्थी अब उत्तराखंड टीईटी परीक्षा देने वाले हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे उस भर्ती की जिससे दोस्तों बीएड अभ्यर्थी सीधे-सीधे तौर पे दोस्तों बाहर हो गए हैं, वो है केंद्रीय विद्यालय की भर्ती। और इसके अलावा दोस्तों एमपी भर्ती है, उसमें भी बीएड अभ्यर्थी बाहर हुए हैं। लेकिन हम दोस्तों बात करेंगे उत्तराखंड के अभ्यर्थियों की, तो जिन्होंने दोस्तों केंद्रीय विद्यालय की प्राइमरी टीचर्स वाली परीक्षा, पीआरटी वाली परीक्षा जरूर दी होगी। लेकिन अभी हाल में दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला साफ-साफ ये कहता है कि बीएड अभ्यर्थी प्राइमरी टीचर बनने के योग्य ही नहीं हैं, उसके लिए डीएलएड चाहिए या फिर बीएसटीसी चाहिए या बीटीसी चाहिए, जो भी आप कहिए। दोस्तों यहाँ पर केंद्रीय विद्यालय की जो भर्ती दोस्तों निकली थी, साफ-साफ उसमें लिखा हुआ था कि ये सुप्रीम कोर्ट के या माननीय न्यायालय के आदेश के विचाराधीन रहेगी। इसीलिए दोस्तों अभी तक प्राइमरी टीचर भर्ती का रिजल्ट नहीं आता। बाकी आपने देखा होगा कि जो केंद्रीय विद्यालय में जो पीजीटी परीक्षा थी, टीजीटी परीक्षा थी, उनका रिजल्ट आ चुका था, लेकिन यही दोस्तों अभी तक लटका हुआ था। और काफ़ी सारे उत्तराखंड के अभ्यर्थी थे जिन्होंने कि प्राइमरी टीचर्स भर्ती के लिए, पीआरटी टीचर्स भर्ती के लिए अप्लाई किया था और इसका एग्जाम भी दे दिया था, और वो सभी लोग आस लगा रहे थे कि उनका रिजल्ट आने वाला है, लेकिन अभी तक नहीं आया था। तो यहाँ पे आप साफ-साफ देख सकते हैं, कक्षा एक से पाँच तक के सरकारी स्कूलों की शिक्षक भर्ती से बीएड अभ्यर्थियों को बाहर करने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले से हजारों बेरोजगारों के सपनों पर पानी फेर दिया है। केंद्रीय विद्यालय संगठन और मध्य प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए दिसंबर दो हज़ार बाईस में विज्ञापन जारी हुआ था। अब इसमें क्या था कि इन दोनों ही विज्ञापन में शर्त थी कि बीएड अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन नियुक्ति की कार्रवाई न्यायालय में लंबित प्रकरणों के अंतिम निर्णय के अधीन होगी। तो साफ-साफ इन्होंने स्पष्ट कर दिया था कि आप बीएड अभ्यर्थी होने के तौर पर अप्लाई तो कर सकते हैं, लेकिन ये जो आपका जो भर्ती होगी ये बिल्कुल जितने भी प्रकरण इस समय पर सुप्रीम कोर्ट में चल रहे हैं उनके अधीन रहेगी। अगर उसमें कोई भी फैसला अगर इनके अगेंस्ट में आता है तो ये डायरेक्टली इस भर्ती से बाहर हो जाएंगे। तो ये साफ-साफ है कि जो अब ये सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है वो इन दोनों भर्तियों पर असर डालेगा, क्योंकि इन्होंने साफ-साफ ये अपना स्टेटमेंट पहले ही दे दिया था। वहीं दूसरी ओर जैसे मैंने आपको बताया कि बीपीएससी बिहार ने दोस्तों जैसे भर्ती निकाली है, वहाँ पर आपकी अच्छी खासी भर्ती निकली है, लेकिन वहाँ पर कोई इसका, इसका असर नहीं पड़ेगा क्योंकि उन्होंने इस तरह का कोई भी स्टेटमेंट नहीं लिखा था। तो देख लीजिए केंद्रीय विद्यालयों में प्राथमिक स्तर में देखिए कितनी निकली थी, छः हज़ार चार सौ।
चौदह। इसमें बहुत सारे अभ्यर्थियों ने उत्तराखंड से भी अप्लाई किया था और वो आस लगा रहे होंगे कि भाई उनका रिजल्ट आने वाला होगा उनके फेवर में, लेकिन वो सीधे सीधे तौर पे इस भर्ती से बाहर हो चुके हैं। ये दोस्तों बहुत बड़ी बुरी न्यूज़ है और शिक्षकों की भर्ती के लिए बड़ी संख्या में उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थियों ने भी आवेदन किया था। इसके अलावा इसकी ऑनलाइन परीक्षा सात फरवरी से छः मार्च तक कराई गई थी। अभ्यर्थियों की माने तो बीएड बनाम डीएलएड का मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित होने के कारण ही केंद्रीय विद्यालय की भर्ती की परीक्षा को परिणाम को घोषित नहीं किया जा रहा था। और इसी प्रकार मध्य प्रदेश में प्राथमिक शिक्षकों के देख लिए आठ हज़ार पाँच सौ सत्ताईस पदों पर भर्ती के लिए छः जनवरी तक आवेदन किए गए थे। उनमें भी नियुक्ति की कार्रवाई न्यायालय के अंतिम निर्णय के अधीन है। इस मामले में देखिए बिहार की शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन करने वाले बीएड अभ्यर्थियों को कुछ राहत है, तो अभी बीएड अभ्यर्थी यहाँ पर दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं। बिहार लोक सेवा आयोग ने शिक्षकों के पदों में जून में जारी विज्ञापन में कोर्ट की शर्त नहीं रखी थी, तो ये दोस्तों यहाँ पर शर्त अब इसी तर्ज पर उत्तराखंड से भी उम्मीद रहेगी कि वो इस तरह से भर्ती जब निकालेगी तो इस तरह की शर्त ना रखे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए, इसके अलावा जैसे मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों कि टीटी का जो प्रमाण पत्र है वो आपके लिए बेकार हो गया। मैं बात कर रहा हूँ सीटीटी का जो फर्स्ट वाला जो प्रमाण पत्र है वो खासकर जो बीएड अभ्यर्थी उसके लिए अप्लाई करते थे, अब उनके लिए क्योंकि बेकार हो गया। सीटीटी यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट में अगर आप टीचर बनना चाहते हैं, पीआरटी टीचर बनना चाहते हैं, तो उसके लिए आपसे सीटीटी मांगा जाता है, फर्स्ट मांगा जाता है, तो वो केवल और केवल दोस्तों आप डीएलएड वालों के या फिर बीएसटीसी वालों के लिए ही काम आएगा, क्योंकि सेंट्रल में साफ साफ सी बात है कि जितनी भी नियुक्तियां भर्तियां निकल रही हैं, चाहे आप केवीएस की बात करें चाहे एनवीएस की बात करें, वो साफ साफ उनमें लिखा हुआ आ रहा है कि ये जो भर्ती है वो सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के अधीन रहेगी। अगर कोई भी ऐसा आदेश आता है जो कि आपके अगेंस्ट होगा तो फिर आपको भर्ती से बाहर कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सीबीएसई ने दिसंबर 2022 में आयोजित केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा के प्राथमिक स्तर के लिए शर्त रखी थी कि प्रमाण पत्र की वैधता सुप्रीम कोर्ट के अंतिम निर्णय के अधीन होगी, यानी कि जो सी टी टी वन का सर्टिफिकेट है बीएड वालों के लिए तो बेकार हो चुका है, डीएलएड वालों के काम आएगा डेफिनेटली, उनके तो काम आने ही वाला है, उनके तो एक तरह से देखा जाए तो लॉटरी लग गई उन लोगों की, लेकिन जो बीएड अभ्यर्थी हैं उनके लिए काफ़ी यहाँ पर दिक्कत वाला खेल हो चुकी है कि जिन बीएड अभ्यर्थियों ने प्राथमिक स्तर पर सीटीटी पास की है उनके लिए प्रमाण पत्र अब रद्दी के टुकड़े के बराबर हो जाएगा, क्योंकि वो कहीं काम नहीं आने वाला। अब दोस्तों बात करेंगे उस फैसले की जिस पे सभी नज़र गड़ाए हुए हैं काफ़ी समय से। दोस्तों एक छब्बीस सौ भर्ती का मामला जो कि उत्तराखंड प्राइमरी टीचर्स भर्ती से रिलेटेड है, इसमें दोस्तों तकरीबन 800 पदों पर दोस्तों भर्ती लंबित है और ये जो मामला है दोस्तों अभी सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है। ये चल रहा है दोस्तों B Ed T T versus N I S D El Ed, दोस्तों ये मामला चल रहा है और इसमें दोस्तों अभी तक स्टे लगा हुआ है। अब बेरोजगारों को अब सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर नज़र है और इसकी जो सुनवाई है दोस्तों वो 22 अगस्त को होनी है। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट का एक बेंच का जो डिसीजन है वो तो आ चुका है, अब जो शिक्षक भर्ती के इस मतलब जो 22 अगस्त को दोस्तों जब ये सुनवाई होगी तो कहीं ना कहीं इस फैसले को को भी सुप्रीम कोर्ट कंसिडर करेगी। तो यहाँ पर आप साफ साफ है कि अब इस पे नज़र रह गई है। सुप्रीम कोर्ट में राजस्थान उच्च न्यायालय के फैसले के खिलाफ केंद्र सरकार और एनसीटी की अपील खारिज होने के बाद उत्तराखंड के बीएड बेरोजगारों को अब सुप्रीम कोर्ट के एक अन्य फैसले पर नजर है। इस मामले में बाईस अगस्त को दोस्तों सुनवाई होने वाली है। बीएड डिग्री के आधार पर प्राथमिक स्कूल में शिक्षक नियुक्त नहीं होंगे। इस फैसले पर उत्तराखंड के डेढ़ लाख से अधिक बीएड प्रशिक्षित बेरोजगारों को झटका लगा है और राज्य के प्राथमिक स्कूलों में सहायक अध्यापकों के छब्बीस सौ पदों पर भर्ती मामले की सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। इस प्रकरण में उत्तराखंड हाईकोर्ट के एक फैसले के खिलाफ बीएड प्रशिक्षित बेरोजगार और राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट गए हैं और 2600 पदों पर भर्ती के करीब 70 प्रतिशत पद भरे जा चुके हैं और जिन अभ्यर्थियों को चयन के बाद नियुक्ति दी गई है उसमें डीएलएड के संग बीएड प्रशिक्षित भी हैं। ठीक, तो बीएड टीईटी प्रथम महासंघ की प्रदेश अध्यक्ष संगीता शाह के मुताबिक उनके मामले की सुप्रीम कोर्ट में इसी महीने सुनवाई है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद सभी बेरोजगारों की नज़र इस पर है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला आएगा उसके बाद ही अगला कदम उठाया जाएगा। ठीक, इसके अलावा इसमें याचिकाकर्ता जयवीर सिंह का कहना है कि राजस्थान में सरकार ने बीएड अभ्यर्थियों को शिक्षक भर्ती सेवा नियमावली में शामिल नहीं किया था, जबकि उत्तराखंड में भी एमए ऐसा नहीं है, राज्य में बीएड अभ्यर्थियों के लिए नियमावली में व्यवस्था है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर उत्तराखंड की सरकार दोस्तों चाहे तो नियमावली में प्रावधान कर सकती है कि बीएड अभ्यर्थियों को शामिल किया जा सकता है। इसमें दोस्तों अभी साफ साफ सी बात है कि एक चीज़ अच्छी है कि जो एनसीटी है और वो केंद्र सरकार है वो तो चाहते ही हैं कि भाई बीएड अभ्यर्थियों को भी शामिल किया जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट है वो नहीं चाहता है कि इसमें इनको शामिल किया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट का क्या मामला है दोस्तों, जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि प्रदेश सरकार की ओर से पहले बेसिक शिक्षक भर्ती में एनआईएस से डीएलएड अभ्यर्थियों को शामिल करने का निर्णय लिया गया था और शासन की ओर से इसका आदेश जारी किया गया था। इस शासनादेश के बाद अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन किया, लेकिन सरकार ने बाद में इस आदेश को रद्द कर दिया। इसके खिलाफ एनआईएस से डीएलएड अभ्यर्थी हाईकोर्ट चले गए थे। तो यहाँ पर दोस्तों अभी इस मामले में सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आया है और जब तक इसका फैसला नहीं आता तब तक कुछ कहा नहीं जा सकता। यह है आर के उनियाल, निदेशक प्रारंभिक शिक्षा। अब दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का 22 अगस्त को दोस्तों जो भी फैसला आए, अगर मान लेते हैं दोस्तों वो जो फैसला है वो बीएड अभ्यर्थियों के अगेंस्ट आता है, यानी कि जो कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था वैसा ही दोस्तों अगर आता है और उत्तराखंड से भी इन बीएड अभ्यर्थियों को प्राइमरी टीचर्स बनने पर रोक लगा दी जाती है, तो ऐसे में दोस्तों जो दूसरे राज्यों से जो डीएलएड करने वाले हैं उनको फ़ायदा मिलना यहाँ पर तय हो जाएगा। अब देखिए क्या है, बेसिक शिक्षक की पात्रता से बीएड डिग्री हटने से राज्य के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों का संकट गहरा सकता है।
बिल्कुल, क्योंकि दोस्तों अभी 2350 पदों पे दोस्तों भर्ती आनी है। वैसे भी प्राइमरी टीचर्स यहाँ पर काफ़ी खाली हैं, ठीक है। इसके अलावा 800 पे तो भर्ती अभी है ही लटकी हुई, 3000 से अधिक दोस्तों शिक्षकों पे भर्ती होनी ही होनी है, ठीक है ना। अब इस वक्त क्या है, 3000 से अधिक रिक्त पद हैं, जबकि अगले दो साल में डीएलएड प्रशिक्षित महज 1100 ही मिल जाएँगे। देखिए अभी एक बैच चल रहा है, इसमें 600 के अराउंड आने हैं, फिर एक पाँच सौ पचानवे के अराउंड पे वो भी अगले साल आएँगे, ठीक है। तो अभी तो मान, मान के चलो कि 600 के अराउंड ही मिल पाएँगे इनको, ठीक है। तो ऐसे में दूसरे राज्यों से जाकर डीएलएड करने वालों की लॉटरी खुल सकती है। तो जिन लोगों ने डीएलएड दूसरे राज्यों से किया होगा उनको फ़ायदा यहाँ पर मिल जाएगा। राज्य की प्रारंभिक शिक्षा अध्यापक सेवा नियमावली 2019 में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि जिससे बेसिक शिक्षक भर्ती में राज्य के सरकारी डाइट से डीएलएड करने वालों को प्राथमिकता मिले। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कहने का सीधा सीधा सा अर्थ ये है कि अध्यापक सेवा नियमावली उत्तराखंड की सिंपली ये कहती है कि आपको अगर प्राइमरी टीचर बनना है तो आपने डीएलएड किया होना चाहिए, ठीक है ना। ये नहीं बोलती कि राज्य से जिन्होंने डीएलएड किया होगा उनको पहले प्राथमिकता मिलेगी, इस तरह का कोई भी प्रावधान नहीं है। साफ-साफ यहाँ पर से दो-, दोस्तों लिखा हुआ है कि जिससे बेसिक शिक्षक भर्ती में राज्य के सरकारी डाइट से डीएलएड करने वालों को प्राथमिकता मिले, इस तरह का कोई भी दोस्तों यहाँ पर प्रावधान नहीं किया है। तो नियमावली के अनुसार क्या है कि आपने एनसीटी से मान्यता प्राप्त संस्थान से डीएलएड करने वाला व्यक्ति बेसिक शिक्षक भर्ती में शामिल हो सकता है, यही दोस्तों सीधा सीधा सा प्रावधान है। तो हालिया कुछ वर्षों में राज्य में बड़ी संख्या में लोगों ने बाहरी राज्यों से डीएलएड किया है और नई भर्ती प्रक्रिया शुरू होने के बाद राज्य के डाइट और बाहरी एजेंसी से डीएलएड करने वालों के बीच में प्रतिस्पर्धा बढ़ जाएगी, ठीक है ना। तो मालूम हो कि राज्य में भर्ती में पात्रता के लिए मूल निवासी अथवा राज्य से हाई स्कूल इंटर करने की बाध्यता तो रखी है, लेकिन डीएलएड कोर्स की सीमाएँ खुली रखी है। तो बात सीधी सीधी सी है कि आप होगा ये कि प्राइमरी टीचर्स में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, ऑफकोर्स आप उत्तराखंड के मूल निवासी होने चाहिए या फिर आपने उत्तराखंड राज्य से हाई स्कूल और इंटर होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर आपने डीएलएड अगर, अगर आपने बाहर से किया है और एक जो डीएलएड करने वाला जो कि यहाँ के, अ, डाइट से या राजकीय शिक्षण जो डाइट है इनसे प्रशिक्षण ले रहा है, तो आपके पास भी उतने ही इक्वल चांसेस होंगे जितने की जो कि जो राज्य से मान्यता प्राप्त डाइट से, अ, या राज्य के सरकारी डाइट से डीएलएड कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ऐसे में उनके बीच में क्या रहेगी, प्रतिस्पर्धा रहेगी। तो इससे क्या होगा कि जिन्होंने दूसरे राज्यों से एन एस डीएलएड किया होगा वो लोग भी दोस्तों यहाँ पर भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि सीधी बात है कि आपको अगले दो सालों में केवल 1100 टीचर ही मिल पाएंगे, वो भी अगले दो सालों में, ठीक है। अभी तो मिल, अभी देखा जाए तो आपको पाँच छः सौ के अराउंड पे टीचर मिलेंगे, फिर अगले उसमें देखा जाएगा तो अगले उसमें 600। तो कहने का मतलब है कि जब उनका पूरा होगा तब जाके मिल पाएगा उनको, ठीक है।
और तीन हज़ार से अधिक दोस्तों इस समय पर प्राइमरी टीचर्स की भर्ती आनी है तो ऐसे में जो बाहर से जिन्होंने डीएलएड किया है, उनको फ़ायदा मिलेगा। अगर दोस्तों जो 22 अगस्त को जो निर्णय है, वो सुप्रीम कोर्ट का, वो भी अगर बीएड वालों के अगेंस्ट में आता है तो ठीक है? तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि अब तक की जानकारी के अनुसार सुप्रीम कोर्ट का निर्णय राजस्थान की बेसिक शिक्षक भर्ती के परिप्रेक्ष्य में आया है। कोर्ट के आदेश के सत्यापित प्रति की परीक्षा की जा रही है। आदेश मिलने के बाद उसका अध्ययन के बाद इसमें आगे निर्णय लिया जाएगा। वंशीधर तिवारी, महानिदेशक शिक्षा। इसके अलावा दोस्तों उत्तराखंड में टीटी देंगे अड़तालीस हज़ार से अधिक अभ्यर्थी। आप देख सकते हैं दोस्तों कि बीएड बेरोजगारों की संख्या कितनी ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ती चले जा रही है। अड़तालीस हज़ार से ज़्यादा दोस्तों जो अभ्यर्थी है वो अभी टीटी की परीक्षा देने वाले हैं, जबकि दोस्तों टीटी जो एक ऐसा सर्टिफिकेट है जो कि पहले तो क्या होता था कि प्रत्येक सात वर्ष के बाद आपको उसकी परीक्षा देनी पड़ती थी, रिन्यू कराना पड़ता था, लेकिन अब तो ऐसा है कि ये जो प्रमाण पत्र है अगर आपने एक बार भी क्लियर कर लिया, 2011 से अभी तक टीटी होता चला जा रहा है, 2011 से आज तक अगर आपने एक बार भी टीटी क्लियर कर लिया तो वो फिर लाइफ लॉन्ग वैलिड माना जाता है। लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं कि अड़तालीस हज़ार से अधिक अभ्यर्थी अगर इसको दे रहे हैं तो कहीं ना कहीं लगातार इतने लोग आपके क्या हैं कि अभी टीईटी पास नहीं है, और भी कई सारे लोग होंगे जो कि टीईटी क्लियर नहीं कर पा रहे होंगे, तो और जो पास होंगे वो तो अलग ही होंगे बैठे हुए, ठीक है। पहले तो क्या होता था कि हम ये कह सकते हैं कि हाँ चलो एक व्यक्ति उसने देखा कि भाई मैं टीईटी क्लियर हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, इसकी वैलिडिटी को बढ़ाने के लिए आदमी हर साल हर दो तीन साल में टीईटी देता था। अब तो फिर जब से लाइफ लॉन्ग वैलिड हो गया तब से आदमी टीईटी नहीं देता है, लेकिन फिर भी देखो कितने लोग अभी इस समय पर टीईटी दे रहे हैं। तो यहाँ पर प्रदेश में उनतीस शहरों में होने वाली टीईटी शिक्षक पात्रता परीक्षा में अड़तालीस हज़ार एक सौ उनतीस अभ्यर्थी शामिल होंगे। परीक्षा में पंजीकरण की प्रक्रिया पूरी हो गई है। पंजीकरण प्रक्रिया 30 जून से 7 अगस्त तक चली थी और शुक्रवार को टीटी प्रभारी सौंप सीपी रतूड़ी ने बताया कि उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर हर साल टीटी की परीक्षा करवाता है। बताया है कि इस बार उनतीस सितंबर को परीक्षा प्रदेश के उनतीस शहरों में कराई जाएगी, जिसकी तैयारी चल रही है। उन्होंने बताया कि इस बार टीटी प्रथम में तेईस हज़ार नौ सौ तिरसठ, द्वितीय में चौबीस हज़ार एक सौ छियासठ अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। परीक्षा से पहले प्रवेश पत्र बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड किए जाएंगे और परीक्षा दो पालियों में करवाई जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि दोस्तों कि यहाँ पर प्राइमरी में भी अगर आप देखें तो टीटी प्रथम में भी तेईस हज़ार नौ सौ तिरसठ लोग दोस्तों परीक्षा देंगे। यहाँ पर एक ये भी अब वो है, अब हो सकता है कि अगर बीएड अभ्यर्थियों को इससे जब बाहर कर दिया जाएगा, मान लेते हैं, तो फिर ये आंकड़ा दोस्तों ये कमी हो जाएगा, फिर तो जो अलायंस डीएलएड वाले होंगे वही देंगे। तो ये इसमें काफ़ी सारे जो अभ्यर्थी होंगे बीएड वाले होंगे, एनआईएस डीएलएड वाले या डीएलएड वाले तो ऑब्वियसली बात है वो तो देंगे ही देंगे, ठीक है। और जो ये द्वितीय दे रहे हैं ये तो ऑब्वियसली बात है कि ये बीएड वाले ही होंगे। चौबीस हज़ार एक सौ छियासठ अभ्यर्थी अभी इसके लिए परीक्षा देंगे, क्योंकि जो डी जो बीएड वाले हैं दोस्तों वो एलटी और लेक्चरार के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेक्चरार में तो टीईटी नहीं मांगते हैं, लेकिन एलटी में दोस्तों मांगा जाता है। तो आज की वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.